कैबिनेट नी बैठक बाद एक महतोना समाचार अपने जनाविदी की कैबिनेटी बैठक बाद प्रेस कॉन्फिरेंस भाज अपनी थोड़ी जवार मा शरू धवानी छे थोड़ी जुबार मा आप्रिस कॉन्फरेंस शरू धशे प्रकाश जावडेकर आप्रिस कॉन्फरेंस मा हाजर शे खुबज महत्पपुल नीने लिवा शे जेमा तमाम खिड़ुतों ने जे 6000 रुपया नी सहाय आपकानो एक तो नीने करायो शे पांच एकव जमीनी जे मर्याधा पहला राखवा मा आवी ती सहाय माठे ते दूर करा शे आसाते असंगटी तक्षेत्रना जे मजूरो शे तेमने पन मासिक पैंशन नो लाब मर्शे प्रथम क्याबिनेट नी बैठक मा अने एक महत अपुन निर्णाय कराया चे खेडूतों माटे असंगटी तक्षेत्रना मजूरो माटे जे मर्याधा आती ये दूर कराई चे तो तमा मजूरो माटे पन मासिक पैंशन नी योजना चे आव प्रांत मूटी उमन असाहिंट वश्बाद जे त्रणाजार मासिक पैंशन मोधी सरकार नी प्रथम क्याबिनेट बैठक बाद आपर इस कॉन्फरेंस योजावानी चे थोड़ी जवार मा इस कॉन्फरेंस शरू थशे प्रकाश यावडे करिया उपस्तिच चे आसाथ इस कॉन्फरेंस शरू थशे काबिनेट नी बैठक बाद जिटला पन महत्वना नेड़े लिवासे जिटला पन चूटनी धंधेरामा वाइदा थे आस्यामाति कया मुद्दावने सोती पहला प्राधानिय पाश अधरनी जावडेकर साब, अधरनी चितेन सिंग्ची, अधरनी जीजी साब, उपस्ते सभी मित्रों नई सरकार बनने के पश्याद, आज पहली मंद्रिवश्यत के बैठक प्रधान मंद्री जी के अध्यक्ष्ता में संपन हुई पिछली सरकार के दोरान भी, आप सब के ध्यान में है, कि प्रधान मंद्री जी का ध्यान क्रसी छेत्र पर काफी गंबिरता से रहा है और प्रधान मंद्री जी ने उस समय भी ये कहा था, कि खिसान की आंधनी पाँच वर्स में दोगनी करने का प्रयास हम करेंगे और इसलिए पिछले दिनों क्रसी का उत्पादन बढ़े उत्पादक्ता बढ़े इस दिसा में प्रेतन हुआ फसल की लागत का देड़ गुना समर्थन मूले किसान को मिले यह सुनिशित मोदी जी की सरकार ने किया सिचाई की सुविधाएं बढ़ाईं खाद बीच की परियापत मात्रा में समय पर उबलगदा हो यह भी सुनिशित किया और खरीद समर्थन मूले पर अधिक से अधिक हो इसके लिए सवराज्यों को प्रोसाहिद भी किया और इसी के साथ साथ प्रधान मंद्री जी को यह लगता था कि क्रसी का छेत्र मुनाफिय का छेत्र बनना चाहिए इसलिए सरकार के खाजाने की रासी किसी न किसी योजना के माध्यम से किसान की जेब तक पहुँचे इसलिए पिछले दिनों पिएम किसान सम्मान योजना सरजित की गई और उस योजना में छे अजार रोपिया प्रति वर्स लगो और सम्मान किसान दो हेक्टेर से कम जोट वाले हैं इनको दिया जाए यह सुनेशित हुआ बहुत सरे राजियों ने उसमें सूचियां नहीं भेजी तो उन राजियों को तो यह नहीं मिला लेकिन तीन करोड से अधिक किसानों के खाते में इस योजना के माध्यम से पैसा पहुँच गया बीच बीच में यह बात भी आती थी कि किसानों में वर्गी करना नहीं होना चाहिए किसान वाने किसान है तो सबी किसानों को यह रासी साहता के रूप में दी जानी चाहिए तो अभी तक जो प्रावधान था उस प्रावधान के अंतरगत साड़े बारा करोड किसान इस योजना के अंतरगत कवर होते थे दो करोड किसान ऐसे थे जो अभी इस योजना से छोट रहे थे जो दो हेक्टर तक का बंधन आज मंत्री परश्चत ने समाप्त कर दिया है अब सभी किसान इस योजना में पात रहोंगे दो करोड किसान और जुड़ जाएंगे तो यह संख्या साड़े चौदा करोड हो जाएगी अभी तक सरकार का 75,000 करोड रुपिया इसमें लगता था अब 12,000 करोड रुपिया और अत्रीक तबहर आएगा ऐसे कुल मिलाखे 87,000 करोड रुपिया अब इस योजना के अंतरगत किसानों को दिया जाएगा मैं समस्ता हूं पहली मंद्री परशब और पहली मंद्री परशब में किसानों के हित का यह निर्णे बहुत ही स्वागत योग है सामाने तोर पर सरकारें जब चुनाब का समय होता है तो इस परकार के निर्णे करती है लेकिन मंद्री परशब का यह निर्णे मोदी जी की किसानों के प्रदि प्रदिवदता को प्रगट करता है और यह भी सिद्ध करता है कि मोधी जी के नितरतों में चल रही सरकार सिर्फ चुनाव और वोर्ट टीलेने के लिए सरकार नहीं है यह सरकार वास्ता में किसानों की माली आहलत सुधारना चाहती है एक दूसरा निड़े भी आज कैबनेट में हुआ को प्रधान मंदरी किसान पैंसन योजना किसान पैंसन योजना के अंतरगर लगबग ऐसे 12-13 करोड़ लोग हैं जो इस योजना में कबर होंगे लेकिन पहले चरण में 5 करोड़ लोगों तक यह योजना पहुँचे और यह हम लोगों ने लक्ष रखा है और इस योजना में 18-40 वर्स तक की आयू के किसान जोईन कर सकेंगे और इस योजना के अंतरगर जो लोग जोईन करेंगे उनको 60 वर्स पूरी करने के पश्या तीन हजार रोपया मासिक पैंसन प्राप्थ होगी यदि किसान की ब्रत्य हो जाती है तो उसके जो उत्रा धिकारी उनकी पत्री होंगी उनको 50 प्रस्त इस योजना का लाब मिलेगा इस योजना में लगभग 10,000 करोड रुपया खर्चाएगा और क्योंकि जब एक व्यक्ति अपना अंसिदान जमा करेगा जैसे 18 साल में जिसने जोईन की इस योजना को तो उसे 55 रुपय मासिक देना होगे तो 55 रुपय वो देगा तो 55 रुपय सरकार देगी इसी प्रकार से 18, 40 तक हर वर्स का स्रिडूल बना होगा है तो जितना पैसा हिदिगराई देगा उतना ही पैसा सरकार देगी इसके लिए 10,000 करोड रुपया हम लोगों ने प्रावधान किया है जिए दुनिया में एक तोर से अनूठी योजना है और एस योजना से आम गरीब और छोटे गाउं में रहने वाली विक्ति के जीवन इस तरह में बदलाव आएगा उसकी सामाजिक सुरक्षा सुनिश्यत होगी और लगातार जो बोधी सरकार किसानों के हिद में निरणे कर रही है उस दिसा में एक बहुत महत्मूर कदम है हम लोगों ने अपने संकल पत्र में भी इसका उल्ले किया है और मैं समझता हूँ आज खेती के छेत्र में किसान के हिद में ये दौनों निरणे हैं ये दौनों निरणे करके प्रदान मंतरी मोधी जी ने अपनी किसानों के प्रती प्रते बता और संकल पत्र में जो हम करने की शुरुवात कर दिये as you have seen landmark decisions by modhi government in the very first meeting of the newly constituted cabinet to issue shung kala me kiss on oki liya aur ek mahto पूर्ण निड़े हुआ है और वो सरकार की सववेदन शिल्ता दर्शाता है यह अबोल परश्वों के लिए है कि उसमें कि अनिक रोग होते हैं जैसे फूट एंड माउथ डिस्विज होता है या दूसरे भी प्रकार के वो बिवारी आती है उससे दो नुकसान होता है पहले तो दूध कम मिलता है कुछ तो बीमारी आइसी है कि पूरे जीवन में जितना दूध पशु देता है कि उसका तीस फीर सदी खतम यदि कम हो जाता है और इंफर्टिलिटी का भी मुद्दा आता है और इसलिए इनका वैक्सिनेशन हो यह स्कीम है और वैक्सिनेशन की स्कीम पहले से है लेकिन वैक्सिनेशन में अभी 60-40 के देशों में केंद्रा और राज्य देते थे लेकिन आज देना इतियासि किया है कि पूरा पैसा 13,000 करोड से 14 रुपिया केंद्रा सरकार पूरा का पूरा देगी पास साल में यह बीमारिया खतम करने का सरकार ने आज एक बड़ा कारिकम हाथ में लिया है और इसके लिए जगा जगा परशु में ले लगे है इसकी कल्पना यह है कि 30 करोड तीस करोड गाय और भैस और बैल यह इसमें वैक्सिनेशन होगा सौब खता करोड से जादा सुवर ऊंको भी विमारी होती है तो उसका भी वैक्सिनेशन होगा और यह वैक्सिनेशन हंड्रेड परसेंट पशो का हो यह किसां की लिए मुफ्त होगा और राज्यों को भी पैसा नहीं देना है राज्यों को केवल संगटित करना है पूरे तेरा हजार क्रोड रुपे यह अबोल पशो की तब यह ठीक रहे वो बिमारी से बचे और यह बिमारिया भारत से जैसे मिजल्स और बाकी बिम फारी भी खतम हो इसके लिए बढ़ा निर्णा एक क्या चबता कि चूटा दुकानदार से बिंदैर मेस्टारें है कुछ्छ न कुछ सामान स्वानभेशने में है तो इनके यह भी है जैसे किसां के लिए पेंशन है जैसे असंगटित मज़ुरों के लिए पैंशन योजना ह वैसे इन वर्गों के लिए भी अलग स्पेंशन योजना शुरू की है उसका रूप एक ही है और इसमें पाच करोण से ज्यादा छोटे व्यापारी और सावान बेचने वाले छोटे दुकानदार ऐसे शामिल होगे आने वाले तीन साल में यह कल बना है इसमें का एक में कॉमन सर्विस सेंटर के द्वारा इंहिंगे कर सकते हैं वही फॉर्मिला है अठ्वे साल में करेंगे तो रोज 2 रुपे है थी कि अगर 29 वह करेंगे तो 100 रुपे महने के है कि और 40 स्वे साल में करेंगे तो 200 में और जितने چ्षोटा व्यापल ही थिए बेचने वाला माल बेचने वाला डालेगा उतना ही सरकार देगे तो ऐसी दुनिया में ओजना नहीं है इस तरह का पेंशन का इन वर्गों के लिए और सरकार ने छोटे मंजले व्यापार के लिए बहुत सारी ने लिए जीएस्टी में कि देड करोड रुपे तक का जिनका एन्यूर टर्णोर है वह अब जीएस्टी के कख्षा में नहीं आते हैं उन्हीं के लिए ये पेंशन की स्कीम है और इसलिए और उनको मुद्रा लोन भी मिलता है असानी से तो जो एकदम छोटे व्यापारी है खुद्रा व्यापारी है औ जो कि छोटा-छोटा सामान बेशते हैं उनकी लिए ये योजना है यह भी एक लैंगमाल डिसीजन एक बहुत महतोपूर्ण डिसीजन यह लिया है और आंत में संसत्त का अधिवेशन जरूरी है और 17 जून से 26 जुलाई तक चालीस दिन का और तीस सीटिंग का यह अधिवेशन होगा सत्रा अठ्रा को लोग सभा के सब्सक्राइब की सब्सक्राइब होगी कि 19 को कि सभापती का चैहन होगा स्पीकर का उसके बाद 20 तारीक को राष्ट्रपती को कि दर्खास करेंगे कि वो दोनों सदनों के अधिवेशन को संयुक्त अधिवेशन को संबोधित करें कि फिर उसकी चर्चा होगी पाज जुलाई को बजेट होगा और उसकी सारी चर्चा होके चबीच जुलाई को यह आधिवेशन समा थो तो यह बहुत आपाज जुलाई बजेट अधिवेशन को जोजना, 6,000 रुपीस in three installments of 2-2,000 each, will be given now to all farmers, earlier is what is restricted to only small and marginal farmers, now it is open for all farmers and so more than 14.5, 50 lakh, 14 crore 50 lakh farmers will be covered and government will incur 87,000 crore rupees per annum for farmers, this is input assistance. Second is Kishan Pension Yojana, that is any pension, any farmer can join the scheme from 18th year to 40th year with a premium ranging from 2 rupees a day to 6 rupees, 7 rupees a day and this will give them assurance of lifelong pension of 3,000 rupees because government is contributing equal amount throughout the period, so this is very ambitious scheme, the same kind of scheme has been also adopted for small shopkeepers, vendors and those who sell small, those whose turnover, annual turnover is below 1.5 crore, so all these traders will be covered and this is a huge scheme where 5 crore traders are expected to join the scheme in the next 3 years, at the same time the bovines and another sheep and goats and pigs get, they don't get vaccination, every buffalo or cow doesn't get vaccination, now government has decided like what we have done in human beings to give universal vaccination and the earlier scheme was 60% central government, 40% state government, now today government has decided that we will eradicate all these elements and will make our animal husbandry a very strong asset, to that effect more than 13,000 crores will be incurred and that will save the milk loss and infertility, so this is yet again a very ambitious scheme launched and decided today, the last item of course, the parliament session will start on 17 June and will end at 26 July, as you know the process is that we write to the president and the proposal is 40 days and 30 sitting spread over 40 days, 17th and 18th will be devoted to oath